हाई दोस्तों आप देख रहे हैं Guruji's Vlogs और आज हम बात करने वाले हैं Top 10 Best Bike जो यंग्सर और college students के लिए परफेक्ट रहेगी जब हम college student और यंग्सर के बात करते हैं दोस्तों budget जो होता है ना बहुत बड़ा स्ट्रेंड करता है तो आज की जो बाइक होंगी वह एक से डेला के असपास में होंगी अच्छा performance mileage जिनका maintenance लो है average अच्छा देती है दोस्तों और multiple road conditions में भी अच्छा आपको performance देती है वो bikes में आपको share करने वाला हूँ तो make sure इस वीडियो को आखर से जरू देखिए अगर आप plan कर रहे हैं bike लेने का और ये list में से आप अपनी daddy को जरू कर सकते हैं कोई भी एक bike लेने के लिए तो कि जानते हैं तो सब्सक्राइब कर दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरा स्पेसिफिकिशन बोल के बोर नहीं करना चाहता है सिर्फ में हम बात करेंगे की फीचर्स प्रो एंड कॉंस pricing and mileage के बारे में तो दोस्तों इसका जो प्राइजिंग आ रहा है 1,17,000 के आसपास मे के किलोमेटर परावर के असपास मिल जाता है माइलेज जो है 35 से 40 के असपास में अच्छी दे देती है दोस्तों की फीचर्स अगर हाइलाइट करूं तो स्टाइली सेमी फेर डिजाइन मिल जाता है क्लिप-on हैंडल बार मिल जाते हैं आपको फ्यूल इंजेक्टर मिल जात जाते हैं दोस्तों डे टाइम रनिंग लैंप मिल जाते हैं यह तो होगे की फीचर दो अब इसके प्रों कॉंस की बात करें जो कि आपको ध्यान देना चाहिए जब भी आप कोई बाइक कर रहे हो दोस्तों प्रोज अगर बात करें स्टाइलिस्ट फ्रेंट एंड मिल जाता है प्राइस्टेक भी कॉंपिटिटिव है दोस्तों 1,17,000 के असपर एक्षोरों मतलब बहुत ही अच्छा है और दोस्तों की बात की बात की जा तो अभी थोड़ा सा पावर को लेके ना थोड़ा सा फिंगर पॉंटिंग है और इसमें जो सिक्स दिगे रहे ना अगर वो द यह सब मॉडल से इसके अंदर आते हैं उसका प्राइसिंग और दोस्तों सिटी में भी दोस्तों इसको जो की अच्छा है सिटी और हाइवे के लिए की फीचर की बात की जाए तो रेट्रो क्लासिक लुक मिल जाता है दोस्तों फ्रंट जो है वी आपको 19 मिल जाता है जिसे ग्रिपिंग बहुत यह तो इंद प्रो यह है कि आपको हाइ चाब के साथ और आपको एक रेट्र goodbye विल जाता है जो मांचों कते अच्छा फील देता है आपको और दिश्च ब्रेक ऑप्शस्न भी बुलेट्स में आ चुके हैं पहले डिस नहीं आए था था पहले आपका ड्र्म बैगम आते थे थे पावर अंडर पावर तोड़ा एंजन जो 346 इंजन है उसका पावर अच्छा अच्छी थोड़ी आच्छी मिलने चलिए थी वो तोड़ा सा है वाइब्रेशन थोड़ा सा इस्व है थोड़ा सा है यह सारे प्रोलम्स को अगर बाजू में कर दिया है तो बाइक बहुत ही आप पर चलते हैं अपने नेक्स मॉडल के ऊपर दोस्तों नॉम्बर एट पे हैं ही रोका एक्स पॉल्स टूहंड़ेटी सी बीसिक्स मॉडल है दोस्तों इसको भी एंस बहुत जा पसंद कर रहे हैं इसका ऑन्रोड ऑफ रोड लुक के वाज़े से 1,6000 की यह बाइक जो है एक् की फीचर्स को ऐलेट करें दोस्तों डूल स्पोर्ट शपाइक मिल जाती है प्रेमियम लूप मिल जाता है आपको अंदर इसके अंदर फ्यूल इंज्टर है और डिजिटल आपको कंसोल मिल जाता है जो कि फुली है एंड टरन बाइटर नेविकेशन मिल जाता है एलेड जो कि इंपोर्टिन है फर्स तो एफाइंजर मिल रहा है आपको इसमें अमेरिक जाते बता है अनुड ओफ रोड है सस्पेंशन तो लॉग मिल जाते हैं और दोस्तों सेग्मेंट में बहुत लोग प्राइस में आपको मिल जाता है आपको हाई ग्राउंट मिल जाता है वैली फॉर मनी है थोड़ी सी इसमें जो कॉलिटी और बिल्ट कॉलिटी वह अच्छी की गई है और कॉंस की बात की जाए दोस्तों तो टॉप स्पीड जो है थोड़ी कम है और प्रोजिंग स्पीड आपको उतनी अच्छी नहीं मिल पात तो अच्छा है सीची और होड़ी स्पीट के मिल जाता है जो की बहोत है थी और हाइवेक के एहां यह थे वालाच के मिल जाता है दोस्तों फटक है वहाँ अट कीटी प्यल विल ज़ाता है अपकोड़ प्रॉक मिल जाते हैं बहुत यह अच्छ है कि दॉस आफब आरे स्क्राइज को अगर equipment मिल रहे हैं, आपको 6-speed gearbox मिल रहा है आपको, और good performance मिल जाता है आपको, USD frocks मिल जाते हैं, आपको liquid engine मिल रहा है, और acceleration भी, pickup भी आपको बहुत मिल जाती है, अब बात करें, cons की तो दोस्तों थोड़ा pricing जो है, हलका सहाई बढ़ जाता है 125cc के engine के लिए, और दोस्तों, highway पे उतना अच्छा performance इसका नहीं है, otherwise ये model, youngsters के लिए, city ride के लिए, बहुत ही जादा अच्छा है, दोस्तों, नमबर 6 पे है, Yamaa के MT-15 BS6 model, दोस्तों, ये भी youngsters को बहुत आपस्ना रहा, बिकॉसका जो naked body design है, वो एकदम KTM Duke जैसे ही लगता है, फो स्टों, फोर वॉल इंजन मिल जाता है, अगर दोस्तों, की फीचर्स की बात करें, तो आपको इसमें aggressive street fighter compact design मिल जाता है, international color radiance मिल जाते हैं, powerful engine मिल रहा है, आपको sleeper clutch के साथ में है, six speed gear और malfunction fuel injector भी मिल रहा है, आपको navigation, LCD, instrumental cluster मिल रहा है, आपको, and दोस्तों, tail light भी आपको LED मिल रही है, आपको allowables और tubeless tire का भी मिल रहा है, side stand engine cut off switch मिल रहा है, दोस्तों, radial tire मिल रहे हैं, रेर में, जो कि 140 mm के wide tires है, जो कि अच्छा look देते हैं, आपको premium look देते हैं, अच्छा माइलेज भी आपको साते मिल रहा है, और अच्छा माइलेज भी आपको साते मिल रहा है, तो दोस्तों, इसमें single channel ABS है, इसके वज़े से ही थोड़ा सा राइडर्स को पने पसन नहीं आ रहा है, तो जोड़ा सा राइडर्स का रिव्यू, इसके अंदर बैड नहीं आया हुआ है, तो यह भी best model बन जाता है, आपके daily riding के लिए, दोस्तों, इसका जो एक शोरूम प्राइस पड़ रहा है, जो की अच्छा है, city और highway दोनों के लिए ही, तो स्टाइलिस्ट मस्कूलर डिजाइन मिल जाता है, दोस्तों, यह आमा में माने जाता है, यह BSS compliance वो टोटली मैच करता है, और BI functional LED headlamps मिल जाते हैं आपको दोस्तों, यह daytime running light मिल जाती है आपको, इसमें आपको navigation LCD instrumental cluster मिल जाते हैं, आपको side stand engine cutoff switch मिल जाता है आपको, और दोस्तों, इसके अंदर light weight जो है, वो chassis frame मिल जाते हैं, और दोस्तों 7 step adjustable monoshock absorbers मिल जाते हैं आपको, और यह सारे के साथ में आपको wide tires और alliables भी मिल रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छा है, इस pricing range के साब से बात की जाए, तो अभी भी थोड़ा सा प्राइजिंग इस segment में हलका सा जाता है, बढ़ 250cc के सबसे कर देखा जाता है, तो पावर सही है, अगर pro and cons की बात की है, जो की important है, powerful आपको इसके इंजन मिल जा रहा है, comfortable seat मिल जाती है, good अच्छी और breaking मिल जाती है, पॉइंटिंग है कि इसका performance उतना अच्छा नहीं आ रहा है, otherwise, youngster के लिए city ride के लिए बहुत ही अच्छी बाइक है, look and design और performance के लिए और low maintenance के लिए, दोस्तों, नबर 4 पे है बजाज Pulsar NS200CC BS6 model हैं, दोस्तों ये भी riders को बहुत जाब पसंदा रही है, बिकाज ये budget friendly भी है, compact भी रहती है और city ride के लिए बहुत जाची रहती है, जो इसका pricing बढ़ रहा है, 1.25 lakhs के असपास में आपको इसका एक showroom price बढ़ जाता है, इसका जो engine है, 199.5cc के engine मिल जाता है, single cylinder SOSC triple spark engine मिल रहा है आपको दोस्तों इसमें, top speed 138 kmph के मिल जाती है, mileage 35-40 kmpl के असपास में आपको मिल रहा है, key features को अगर highlight करें तो दोस्तों aggressive street fighter design मिल जाता है, जो कि compact भी है और handling भी बहुँच रहती है, city में इसकी, powerful engine मिल रहा है, fuel engine मिल जाता है, आपको इसके अंदर liquid cool engine मिल रहा है, striffer frame मिल जाता है, जो कि body frame है, chassis frame है, और detailer analog console मिल रहा है आपको इसके अंदर, और seat up जो है, seats मिल रहे हैं आपको, और दोस्तों इसके अंदर आपको tail light जो है, वो LED मिल जाती है, अगर pro and cons की बात करें तो दोस्तो competitive price है, और इसका acceleration बहुत ही अच्छा है, compact bike है, handling बहुत अच्छी है, highway पे भी performance अच्छा आजाता है, और इसकी जो braking controlling है, वो यह बहुत अच्छा है, हलका सा चीज़ें जो है, again जो design है, उसको लेकर फिंगर पॉंटिंग की जा रही है, और दोस्तों हलका सा vibration आपको मिल जाता है, और single challenge ABS, यह चोटी-चोटी चीज़ें जो है, वो ही साफ फिंगर पॉंटिंग है, otherwise यह model जो है, यंग राइडर्स को बहुत अपसंदा आता है, दो थर्ड नमर पर आता है, TVS Apache RTR 204V BS6 model, और दोस्तों यह model भी यंग्स्रों को बहुत अपसंदा है, इसको जो एक शोरूम प्राइज है, 1.25 लाइस के आसपास में बढ़ जाता है, 197.75 CC के एंजन बढ़ जाता है, single cylinder SI 4-stroke इंजन मिल जाता है, top speed जो आपको 128 km per hour के आसपास मिल जाती है, mileage 38 to 40 km PL के आसब मिलता है, and feature के अगर बात किज़ेंगे, तो fully featured bike है, stylish muscular design मिलता है आपको, इसमें racing graphic मिल जाते हैं, जो की new design है दोस्तो, racing tune fuel injector मिल जाता है, इसके अंदर आपको dual channel ABS with RLP मिल रहा है, वंद्दब आपको rare lift up protection मिल जाता है, और इसमें racing tune slipper clutch मिल जाता है, radiator मिल रहा है, barrel exhaust मिल रहा है, दोस्तो double barrel exhaust, and full LED headlight मिल जाती है, जो की अच्छा focus भी देती है, digital console मिल जाता है, आपको इसमें navigation feature मिल जाता है, lean angle mode मिल जाते हैं, दोस्तो smart connectivity मिल जाती, ये सारे features जो आपको 1.25 लैक्स मिल रहा है, जो की बहुत ही अच्छा है, दोस्तो pro and cons की बात करें, जो की important है, इस segment में pricing range जो है, आपको बहुत ही अच्छा मिल रहा है, but कुछ चीज़ें इसमें cons भी हैं, दोस्तों, again, six gear जो है, इसके अंदर machine है, थोड़ा six gear होता तो, power को और अच्छा utilize कर सकते, and थोड़ा highway पे जो है, जो performance है, वो थोड़ा सा कम आ रहा है, अदर्वाइस, बाइक जो है, वो design के साब से, look के साब से, बहुत ही अच्छा है, दोस्तों, नमबर दूपर आता है, यामा आरोन फाइल वी थ्री, बीसिक्स मॉडर, दोस्तों, इसका जो aggressive sitting position है, और दोस्तों, इसका जो body design है, वो राइड़ उसको बहुत ज़्यादा पसंद आता है, दोस्तों, में चीज़ इसका प्राइजिंग जो है, 1.45 लाइस के आस पास में एक शोर्म प्राइस पर जाता है, दोस्तों, के एंजन जो आता है, 155 CC का सिंगल स्रिंटर 4 चोग 4 वाल इंजन पर जाता है, 6-speed gear box मिल जाता है, दोस्तों, आपको अंदर slipper clutch मिल रहा है, dual channel ABS मिल रहा है, side strand engine, cut off switch मिल जाती है, LED tail lamp, headlight मिल जाता है, malfunction LED, sorry, LCD, instrumental cluster मिल रहा है, gear shifter के साथ में, gear shifting indicator के साथ में, dual tone on मिल जाते हैं, 140 mm wide radial tire मिल जाता है, USB port मिल जाता है, जो की अच्छा है आपके riding के लिए, और दोस्तों, बहुत लोग इसमें long ride, short ride भी करते हैं इसके इंदर, और इसका अगर pro and cons की बाग कर जाता है, दोस्तों, great design मिल जाता है, powerful engine मिल जाता है, obviously, Yamaha का जो pick up है, और braking controlling है, वो भी बहुत अच्छा है, slipper touch features के साथ मिल जाता है, cons की अगर बात करें, तो highway पर performance थोड़ा सा कम है, city के लिए बहुत ही अच्छा है, look और style बहुत चलगता है, और youngsters को इसका sporty design है, वो बहुत जादा पसंदाता है, दोस्तों, no.1 पे है, दोस्तों, इसका network बजाज का, वो भी बहुत जादा बड़ा है, जिसके वे service भी cost रहना, वो भी बहुत जादा कम होती है, तो इसका प्राइज है, 144 लैक से असपास में, एक्शोरम प्राइज है, दोस्तों, और इसका एंजन आता है, 199.5 cc का इंजन आता है, single cylinder, triple spark, four wall engine मिल जाता है, आपको top speed मिल जाती है, 141 की है, और mileage जो है, 40 km PL के असपास में, आपको दे देती है, दोस्तों, अगर इसमें, की features को highlight करो, तो दोस्तों, fully fair design मिल जाता है, powerful FI engine मिल जाता है, liquid cool engine मिल जाता है, sporty exhaust node मिल जाता है, दोस्तों, आपको, इसमें twin projector headlamp मिल रहा है, crystal LED, tail light मिल रही है, दोस्तों, आपको इसमें, digital analog console मिल रहा है, आपको इसमें dual channel ABS मिल रहा है, tubeless tire मिल रहा है, allowable, दोस्तों, LED turn indicator मिल जाते हैं, split up seat मिल जाते हैं, और performance बहुत यचा है, controlling बहुत जाते हैं, fade design riders को बहुत जादा पसंद आता है, इसका जो aggressive sitting position है, वो भी rider को बहुत पसंद आता है, इसमें cons की बात की जाए है, दोस्तों, थोड़ा सा outdated design हलका सा हो चुका है, otherwise riders को तो ऐसा नहीं लगता, sailing, तो यह नहीं बोलता कि इसमें कुछ चीज़ कम है, again इसमें थोड़ा सा gear जो है, gear shifting में थोड़ा सा finger pointing है, बाकि इस model में कोई भी problem rider को feel नहीं होता है, I hope दोस्तों आपको इस वीडियो बहुत जाद पसंद आता होगी, इस आप से बनाई गई है, तो दोस्तों, I hope आपको इस वीडियो बहुत आपस में आएगी, तो like जरू कर देगा, subscribe जरू कर देगा, ख्याल रखे, ध्यान रखे, और देखते रहे गुरुजीत व्लॉग, ऐसे ही बहुत सारे इंफ्रोमेट वीडियो आपके लिए आती रहेंगी, बाई!